नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Geneva Conventions के बारे में। इनका इतिहास क्या है, क्या ये आज के समय रेलेवेंट है और किस तरह से इनको अभी अप्लाई किया जा रहा है। तो Geneva Conventions हाल ही में चर्चा में है because of the Mariupol defenders case. दो दिन पहले साउथ ईस्ट यूक्रेन का एक बहुत बड़ा शहर Mariupol Russia के कब्जे में आ गया। यहां पर कई हफ्तों से एक भीषण संघर्ष चल रहा था जिसका अंत हुआ है यूक्रेन के हजारों फाइटर्स के द्वारा समर्पण करने के बाद। तो यहां पर एक एजॉव स्टाल नाम का स्टील प्लांट है, बहुत ही बड़ा स्टील प्लांट, वहां पर बहुत लोग लड़ाई लड़ रहे थे और उन्होंने अभी सरेंडर कर दिया है। तो दो दिन पहले ये सरेंडर कंप्लीट हुआ है, लेकिन अब Russia ने ये कह दिया है कि जो ये लोग सरेंडर करके प्रिजनर ऑफ वॉर बनाए गए हैं इनके खिलाफ war crimes का मुकदमा चलेगा। तो Russia इन बंदी बनाए हुए यूक्रेनियन लोगों को युद्ध अपराध के आरोप में अदालत में ले जाना चाहता है और यह भी बात कर रहा है कि उन्हें शायद डेथ पेनल्टी भी दी जा सकती है। तो यहां पर पश्चिमी देशों का कहना है कि Geneva Conventions अप्लाई होंगे इन सभी प्रिजनर्स ऑफ वॉर पर और इन्हें वो सभी प्रोटेक्शंस मिलेंगे जो जेनीवा प्रोटोकॉल्स के तहत दिए जाते हैं। लेकिन Russia इन्हें ये प्रोटेक्शन देने के मूड में नजर नहीं आ रहा है। तो जानते हैं कि पूरा मामला क्या है। इससे पहले कि आगे बढ़े, pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे लेक्चर्स के पीडीएफ को आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। Unacademy ऐप पर भी आप मुझे फॉलो कीजिए, वहां पर मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे को हम करते हैं स्पेशल क्लासेस जिसमें पॉलिटी के एमसीक्यूज को अभी मैं डिस्कस कर रहा हूं, very important for 2022 prelims. कल यानी कि रविवार सुबह 11 बजे अल्ट्रा कॉम्बैट आयोजित हो रहा है और इसमें हिस्सा लेकर आप नंबर वन Unacademy के सब्सक्रिप्शंस को अवेल कर सकते हैं। There are crores of rupees worth of scholarships to be won. Second, जो टॉप रैंकर्स हैं उन्हें मैकबुक, आईपैड जैसे अट्रैक्टिव गिफ्ट्स मिलेंगे और 500 लकी पार्टिसिपेंट्स को अमेजॉन के gift cards worth thousands of rupees available होंगे। लिंक नीचे पहले कमेंट में दिया गया है, do click on the link and enroll right now. जहां तक हमें मानव इतिहास की जानकारी है वहां तक हमें युद्ध के प्रमाण मिलते हैं। As far as we can go back in history we will find evidence of wars, छोटी ट्राइब्स के बीच में, किंगडम्स के बीच में, आज के समय कंट्रीज के बीच में। और इन लड़ाइयों में, इन युद्ध में अक्सर सिविलियंस की डेथ होती है। जो लड़ाई में शामिल नहीं भी है उसकी मौत हो रही है, शहर के शहर तबाह हो रहे हैं और कई war crimes यानी कि युद्ध के दौरान किए गए स्पेसिफिक अपराध किए जाते हैं और इन्हीं को रोकने के लिए Geneva Conventions प्रोटोकॉल बनाए गए थे। इनकी शुरुआत होती है 1859 में। तो 1859 में स्विट्जरलैंड, जो कि ट्रेडिशनली एक न्यूट्रल कंट्री रहा है यूरोप में, वहां के एक बिजनेसमैन जॉन हेनरी ड्यूनॉन्ट ये विजिट करते हैं एक युद्ध स्थल को। तो उस समय एक छोटी सी लड़ाई हुई थी फ्रांस और ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर के बीच में, बैटल ऑफ सॉल्फेरिनो। तो ये बैटल ऑफ सॉल्फेरिनो के बाद क्या स्थिति है वो देखने के लिए हेनरी ड्यूनांट ऐसे ही चले गए और वहां जाकर देखते हैं कि सोल्जर्स के लिए कोई फैसिलिटीज नहीं है। जो घायल सैनिक हैं उनके लिए ना तो कोई मेडिकल व्यवस्था है, ना उनकी देखरेख करने के लिए कोई अवेलेबल है।
ड्यूनांट का दिल इससे पिघल जाता है और वो काफी इन्फ्लुएंशियल बिजनेसमैन थे, तो अपने देश स्विट्जरलैंड और अन्य पड़ोसी देशों को कहते हैं कि चलिए हम सब साथ बैठकर एक कॉमन रूल बनाते हैं कि सैनिकों के उपचार के लिए कुछ व्यवस्था करी जाएगी। ड्यूनांट ने अपने प्रस्ताव इन सभी यूरोपियन देशों के समक्ष रखे। पहला प्रस्ताव था कि एक ऐसी एजेंसी बनाई जाए जो युद्ध में घायल सैनिकों की मदद करे, ह्यूमैनिटेरियन एड पहुंचाए, और ये सोसाइटी आगे चलकर बनती है रेड क्रॉस और इसका हेडक्वार्टर जेनीवा में। दूसरा, एक ऐसी संधि या ट्रीटी साइन करी जाए सभी देशों के द्वारा जिससे वॉर जोन में इन रेड क्रॉस के मेंबर्स को जाना अलाउड हो। जहां पर युद्ध हो रहा है वहां युद्ध स्थल पर भी इन्हें कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, इन्हें काम करने दिया जाएगा और ये न्यूट्रल रहकर दोनों ही साइड को हेल्प करने की कोशिश करेंगे और इसमें कोई पक्षपात नहीं होगा। तो ये मीटिंग ऑर्गेनाइज करवाई गई थी ड्यूनांट के द्वारा 1864 में जेनीवा में, और इसी समय से Geneva Conventions की शुरुआत होती है। This was the first Geneva convention. 12 European देशों ने या किंगडम्स ने इसे उस समय ज्वाइन किया। कन्वेंशन धीरे-धीरे रिवाइज होता गया, कई देश उसमें नए-नए जुड़ते गए, खास करके यूरोपियन कंट्रीज ही थे शुरुआत के 50 साल तक। वर्ल्ड वॉर वन के पश्चात 1929 में इसमें और बदलाव किए गए, युद्ध बंदियों के साथ कैसा बर्ताव होगा इसको लेकर कुछ पॉइंट्स ऐड हुए। तो जेनीवा कन्वेंशन एक दिन में नहीं बना था, धीरे-धीरे बना था, लेकिन क्यों, युद्ध की भयानक स्थिति को देखकर ही इसे बनाने का इंस्पिरेशन आया था। तो Geneva convention world war two तक मौजूद थे, लेकिन वर्ल्ड वॉर टू ने Geneva Conventions को साइड कर दिया, दरकिनार कर दिया, और इतने भयानक war crimes होते हैं कि मानवता हिल गई। होलोकास्ट, न्यूक्लियर बॉम्ब्स का गिराना, multiple assaults on civilians, civilian property पर हमले, वर्ल्ड वॉर टू में जितने वॉर क्राइम आप सोच सकते हैं सभी हुए थे। तो उसके बाद ये आवश्यकता महसूस होती है दुनिया के देशों को कि Geneva Conventions को और मजबूत करने की आवश्यकता है। ज्यादातर युद्ध अपराध करने के पीछे नाजी जर्मनी को दोषी पाया गया था यूरोप में। ऐसा नहीं है कि दूसरे सभी देश दूध के धुले थे, लेकिन हाँ, नाजी जर्मनी के जो नेता हैं उनके खिलाफ एक ट्रायल चलता है, अदालत में मामला चलता है, स्पेशल अदालतें स्थापित करी जाती है, न्यूरेमबर्ग ट्रायल्स उन्हें कहते हैं। न्यूरेमबर्ग एक शहर है जर्मनी का, और वहां पर तय किया जाता है कि एक इंटरनेशनल प्रिंसिपल ऑफ लॉ बनेगा जिसमें युद्ध अपराध यानी वॉर क्राइम को डिफाइन किया जाएगा, प्रॉपरली डिफाइन करेंगे कि वॉर क्राइम क्या होता है, इसके लिए एक अंतर्राष्ट्रीय कानून बनेगा और भविष्य में ऐसी घटना ना हो ये सुनिश्चित किया जाए। तो न्यूरेमबर्ग ट्रायल्स काफी फेमस हैं, इनमें ज्यादातर जो सीनियर नाजी जर्मनी गवर्नमेंट के जो मंत्री थे, ऑफिसर्स थे, उन्हें पनिशमेंट दी गई। काफी लोग भाग गए थे, लेकिन जो पकड़ में आ गए उन्हें जेल में भेज दिया गया था। और 1949 में दुनिया के ज्यादातर देश इकट्ठा होकर यह तय करते हैं कि वर्ल्ड वॉर टू जैसी भयानक स्थिति फिर ना आए, इसके लिए Geneva Conventions को अपडेट करके हम साइन करते हैं। 196 कंट्रीज इसे अभी तक रैटिफाई कर चुके हैं और ये दुनिया की सबसे पॉपुलर संधि है, यानी कि इससे ज्यादा हस्ताक्षर किसी भी एक संधि पर आज दिन तक नहीं हुए हैं। All the 196 countries, in fact UN ने जो रिकॉग्नाइज कर रखे हैं उससे भी तीन अलग देशों ने इस पर हस्ताक्षर किए हैं। तो इस प्रकार से 1949 में Geneva Conventions का विस्तार होता है।
और एक बेहतर तरीके से कोडिफाइड रूप में कानूनों को लिखा जाता है। यहां पर डिफाइन किया गया कि वॉर क्राइम क्या है, एग्जैक्टली जेनीवा कन्वेंशन में क्या युद्ध अपराध होगा क्या नहीं होगा, लेकिन अभी भी टर्मिनोलॉजीज काफी वेग है, मैं आपको आगे बताता हूं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और था कि यूनिवर्सल ज्यूरिसडिक्शन, मान लीजिए कि Russia ने यूक्रेन पर हमला किया, यूनिवर्सल यानी कि अगर Russia जाकर यूक्रेन में भी वॉर क्राइम कर रहा है तो वहां पर भी उसके सैनिकों को अरेस्ट करके उनके खिलाफ मुकदमे चलाए जा सकते हैं। तो Geneva Conventions बेसिकली केवल चार प्रिंसिपल है, बहुत ही शॉर्ट एंड स्वीट चार प्रिंसिपल है। पहला, मेडिकल स्टाफ और हॉस्पिटल्स पर कोई हमला नहीं करेगा। अगर युद्ध के मैदान में, वॉर जोन में कोई भी फील्ड हॉस्पिटल एग्जिस्ट करता है जहां रोगियों का उपचार हो रहा है तो उसे हमेशा सुरक्षा दी जाएगी। कोई भी देश किसी भी दुश्मन देश के मेडिकल फील्ड हॉस्पिटल पर हमला नहीं करेगा, ना ही हॉस्पिटल के स्टाफ, डॉक्टर, नर्सेस सभी लोग उसमें शामिल हो जाते हैं। दूसरा, अगर कोई सैनिक युद्ध में घायल हो जाता है तो घायल होने के बाद उस पर हमला नहीं हो सकता और उसे मेडिकल उपचार देना जरूरी है। तो चाहे दुश्मन देश की सेना दे या फिर अपने देश की सेना अगर दे सकती है तो मेडिकल उपचार उसे दे, but that soldier has a right to medical treatment. अगर वो लड़ाई नहीं लड़ रहा है, अगर वो घायल होने के बाद भी बंदूक लेकर बैठा है तो बात अलग है, लेकिन अगर उसने बंदूक साइड में रख दी है, he is no longer able to fight और नो लॉन्गर विलिंग टू फाइट, लड़ना नहीं चाहता है या लड़ नहीं सकता है, तो उसे मेडिकल उपचार देना जरूरी है। तीसरा, युद्धबंदियों से संबंधित है, प्रिजनर्स ऑफ वॉर, इनके साथ अच्छा व्यवहार किया जाएगा, ह्यूमेन बिहेवियर, इनसे कोई ऐसा काम ना कराया जाए जो ह्यूमैनिटी के खिलाफ हो, डिग्निटी के खिलाफ हो, इंसान की डिग्निटी के खिलाफ, एंड ऑल्सो टॉर्चर नहीं किया जाएगा ऑफ कोर्स। चौथा, जो भी लड़ाई लड़ रहा है उसकी ये जिम्मेदारी है कि वो सिविलियंस पे हमला ना करे और सिविलियंस की जान बचाए। अगर आपके दुश्मन देश के भी सिविलियंस हैं, मान लीजिए कि वो युद्ध के क्षेत्र से भागना चाह रहे हैं, बचकर निकलना चाह रहे हैं, तो उनकी मदद करी जाएगी या फिर उन्हें जाने दिया जाएगा, उन पर गोलियां नहीं चलेगी, सिविलियंस पर गोलियां नहीं चलेगी। You can not target civilian infrastructure as well. तो सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर होता है जैसे कि बिजली के power plants, power lines, water supply, इन सब पर हमले नहीं किए जाएंगे जिससे कि आम सिविलियंस को प्रॉब्लम हो। हाँ, मिलिट्री इंस्टॉलेशन पर हमला कर सकते हो, लेकिन सिविलियन वाटर और इलेक्ट्रिक सप्लाई जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला नहीं हो सकता। इसमें कैनाल्स भी शामिल है, जितना भी सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर आप सोच सकते हो, ब्रिज, रोड्स एटसेट्रा। अब यही बातें जो मैंने आपको बताई हैं, ये चार Geneva Conventions में उस समय कोडिफाई करी गई थी। First Geneva Convention for the amelioration of the condition of wounded and sick in the armed forces in the field. Second convention for the amelioration of the condition of wounded, sick and shipwrecked members of armed forces at sea, यानी कि चाहे वो आर्मी के सोल्जर्स हों, जमीन पर लड़ रहे हैं या फिर आ, समुद्र में घायल हैं, तो उन्हें सहायता प्रदान करी जाएगी। तीसरा, relative to the treatment of prisoners of war, और चौथा, protection of civilian persons in time of war. तो ये वो चार Geneva Conventions हैं जो 1949 में साइन किए गए। अब ये संधि साइन तो हो गई, लेकिन इसके तुरंत बाद जब वियतनाम युद्ध होता है तो देखा गया कि वहां पर तो इसको कोई फॉलो ही नहीं कर रहा है। प्रॉब्लम क्या आ गई कि ये बहुत ही वेगली वर्डेड कन्वेंशन है, इसमें सटीक रूप से टिप्पणी नहीं कर रखी है कौन एक आर्म्ड फोर्सेस का फाइटर माना जाएगा? क्या कोई मिलिशिया से लड़ रहा है, कोई वॉलंटियर फोर्स का व्यक्ति लड़ रहा है, तो क्या उसे हम आर्म्ड फोर्सेस के बराबर अधिकार देंगे? क्या वो Geneva Conventions के अधीन है? मर्सनरीज का क्या होगा? तो कुल मिलाकर ये सब रूल सोचे गए थे उस समय के लिए जब ट्रेडिशनल आर्मीज एक दूसरे के सामने मैदान में खड़े होकर लड़ते थे, गोलियां चलाते थे। लेकिन वियतनाम युद्ध जो है उसने सब कुछ बदल कर रख दिया। That was an asymmetrical warfare. तो नाइनटीन सेवेंटीज आते आते दुनिया में कई देशों को ये रियलाइज हुआ कि Geneva Conventions में बदलाव की जरूरत है। इसीलिए जेनीवा कन्वेंशन के उपरांत कुछ प्रोटोकॉल्स ऐड करने का निर्णय लिया गया। लेकिन ये एडिशन बहुत ही कंट्रोवर्शियल रहे क्योंकि दुनिया के कई देशों ने इन पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया। जैसे ओरिजिनल जेनीवा कन्वेंशन को 194 कंट्रीज साइन कर चुके हैं, इन प्रोटोकॉल्स को 120, 130, 140 देश साइन कर चुके हैं, अराउंड 130 के आसपास संख्या है। तो तीनों प्रोटोकॉल अलग अलग ऑफर किए गए थे। तो कई देश हैं जिन्होंने प्रोटोकॉल वन पर साइन नहीं किया, टू पर कर दिया, कईयों ने थ्री पर साइन नहीं किया लेकिन वन और टू पर साइन कर दिया है। तो इस तरह से बहुत सारे इसमें वेरिएशन सब आपको देखने को मिलेंगे। तो देखिए प्रोटोकॉल वन और टू जो हैं ये सबसे सबसे ज्यादा कंट्रोवर्शियल रहे थे। थ्री में तो इतना कुछ खास नहीं है, केवल एक नया एम्बलेम उन्होंने जोड़ दिया क्योंकि क्रॉस जो है वो क्रिश्चियनिटी को डिनोट करता था और इस्लामिक कंट्रीज में क्रिसेंट, रेड क्रिसेंट सोसाइटी थी, तो उन्होंने कहा कि रेड क्रिस्टल बना दो, तो एक ऐसा स्क्वायर जैसा रेड क्रिस्टल बना दिया, तो ये इंटरनेशनल सिंबल माना जाए किसका, ह्यूमैनिटेरियन पर्पस के लिए जो काम कर रहा है उसको ये वाला सिंबल दे दिया जाए। तो थर्ड इतना कोई मेजर नहीं है, फर्स्ट और सेकंड में सारी प्रॉब्लम थी। तो देखिए फर्स्ट और सेकंड प्रोटोकॉल क्या कहते हैं, protection of victims of international armed conflict. इसमें किसी देश का नाम नहीं है, आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट इंटरनेशनल स्तर की किसी के बीच में भी हो सकती है। इसका मतलब कोई ऐसी लड़ाई जिसमें दो पक्ष हथियार लेकर लड़ रहे हैं और एक पक्ष दूसरे देश का है, तो वहां पर लड़ने वाले लोगों को भी Geneva Conventions के तहत प्रोटेक्शन मिलेगा। Second, protection of victims of non international armed conflicts, ये तो और भी ज्यादा कंट्रोवर्शियल था। नॉन इंटरनेशनल यानी कि आप ही के देश में, एक ही देश में दो पक्ष हथियार लेकर लड़ रहे हैं, तो उन्हें भी जेनीवा कन्वेंशन के तहत प्रोटेक्शंस मिलेंगे। तो देखो लक्ष्य ये था उस समय कि साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड चल रहा है, तो ऐसा लग रहा था कि शायद वहां सिविल वॉर छिड़ जाएगा, कई देशों में सिविल वॉर चल रहा था, तो उन सिविल वॉर्स को कवर करने के लिए या फिर जहां पर नॉन मिलिट्री कॉम्बैटेंट्स लड़ रहे हैं उन्हें प्रोटेक्ट करने के लिए ये प्रोटोकॉल्स लाए गए थे। पर इस इस पर साइन करने से कई देशों ने साफ मना कर दिया, दैट इंक्लूड्स इंडिया। इंडिया ने आज दिन तक इन दोनों प्रोटोकॉल्स को साइन नहीं किया है। तो ऐसे देश जहां पर इंटरनल कोई कॉन्फ्लिक्ट चल रही थी उन्होंने तो साफ मना कर दिया कि हम तो इस पर साइन करेंगे नहीं। तो आज भी आप यहां पर देखेंगे कि जेनीवा कन्वेंशन तो सबने साइन कर रखा है, लेकिन जितने भी कंट्रीज आपको यहाँ रेड कलर में नजर आ रहे हैं उन्होंने किसी प्रोटोकॉल पर साइन नहीं किया है। They have not sign to any protocol. So mostly you can see it is Asian countries, ज्यादातर एशियन देशों ने इस पर साइन नहीं किया। जैसे कि टर्की है, टर्की में इंसर्जेंसी चल रही है, भारत में कई इलाकों में नक्सलवाद और कई आर्म्ड ग्रुप्स देश से अलग होने के लिए सेपरेटिस्ट मूवमेंट चला रहे थे। सेम प्रॉब्लम पाकिस्तान के साथ भी थी, बर्मा के साथ भी थी, इंडोनेशिया में भी थी। तो ये ज्यादातर एशियन कंट्रीज हैं जिन्होंने इन प्रोटोकॉल्स को साइन करने से मना कर दिया था due to their own reasons. Okay, तो ये थे प्रोटोकॉल्स जिन पर कई देशों ने आज भी साइन नहीं किए हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या 21वीं सदी की लड़ाइयों में ये Geneva Conventions और प्रोटोकॉल सफल रहे हैं? तो देखिए, कई गृह युद्ध हो चुके हैं, कई देशों में लड़ाइयाँ हुई, जैसे कि इराक, अफगानिस्तान, सीरिया, यमन, माली, बहुत सारे war crimes यहाँ पर होते हैं। अस्पतालों पर अटैक हुए, सेक्सुअल वायलेंस हुआ, प्रिजनर्स ऑफ वॉर्स के साथ बुरा बर्ताव किया गया, उन्हें टॉर्चर किया गया। इसके अनेक एग्जाम्पल्स हैं, मैं आपको कुछ एग्जाम्पल बता देता हूँ। 2015 में यूनाइटेड स्टेट्स ने एक एमएसएफ के हॉस्पिटल पर अफगानिस्तान में बॉम्ब गिराया था, आधे घंटे तक यह हमला चलता रहा था। यमन में US made bomb use to attack on MSF hospital, एक और एग्जाम्पल। अबू गैरिब प्रिजन, ये बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है। 2003 में जब इराक पर हमला किया था यूएस ने, तो वहां पर जो अबू गैरिब नाम की एक जेल थी, उसमें इराकी सिविलियंस को, जिन पर शक था कि ये शायद आतंकवादियों के साथ या फिर सद्दाम हुसैन को सपोर्ट करने वाले लोग हैं, उनको टॉर्चर किया गया, उनका रेप किया गया, उन्हें बिजली के झटके दिए गए। जितना टॉर्चर के तरीके आप सोच सकते हैं वो अबू गैरिब के प्रिजनर्स के साथ उस समय किए गए थे, और उसकी रिपोर्ट्स कई सालों तक बाहर आती गई थी। इनफैक्ट आज दिन तक उसके लिए किसी को सजा नहीं हुई है। हाँ, कुछ अफसरों को सस्पेंड कर दिया गया, ऑफिसर्स का ट्रांसफर हो गया, but that's it, no one was held accountable in a court of law. In fact Barack Obama भी जब राष्ट्रपति बने थे तो उन्होंने भी इन घटनाओं को दबाने की कोशिश करी थी जो बुश के एडमिनिस्ट्रेशन के समय हुए। और जॉर्ज बुश जो तत्कालीन यूएस राष्ट्रपति थे, उन्होंने तो 2002 में साफ कह दिया था अफगानिस्तान के हमले के बाद कि Geneva Conventions जो हैं ये प्रिजनर्स ऑफ वॉर पर लागू नहीं होते, जिन्हें हम ग्वांटानामो बे ले जा रहे हैं, क्योंकि इन्होंने 2002 से इंट्रोगेट करने के लिए, यानी कि टॉर्चर करने के लिए कई सारे लोगों को ग्वांटानामो बे की जेल में डालना स्टार्ट कर दिया था और उनके लिए कोई राइट्स नहीं है। यूएस ने साफ मना कर दिया कि ना तो हम उन्हें Geneva Conventions के तहत अधिकार देंगे और ना ही हम उन्हें यूएस का कानून का अधिकार देंगे। तो ये ग्वांटानामो बे एक, एक तरह से इन लिम्बो प्रिजन है, ना ये अमेरिका की धरती पर है, ना ही ये विदेशी धरती पर है। ये एक ऐसी जगह है जहां पर अमेरिका का कानून भी इनके लिए अवेलेबल नहीं है कैदियों के लिए, और जेनीवा कन्वेंशन को भी लागू करने से इन्होंने मना कर दिया। तो क्या Geneva Conventions मॉडर्न वॉरफेयर में लागू होते हैं? तो इनको लेकर बहुत सवाल पूछे गए हैं। देखिए, ट्रेडिशनल बैटलफील्ड और ट्रेडिशनल आर्मीज अलग थी। जब 1000 सैनिक आमने सामने हो गए, बंदूक लेकर लड़ रहे हैं, उनमें कोई घायल हो गया, उनका इलाज होगा, अल्टीमेटली कौन जीतेगा? जिसके 5 सैनिक भी खड़े हैं और बंदूक चलाने की स्थिति में है वो जीत जाएगा। तो ये सब होता था नाइनटीन सेंचुरी में। तो उसी सोच के साथ ये जेनीवा कन्वेंशन बनाए गए थे, लेकिन अब सब कुछ बदल चुका है। एक एग्जाम्पल सीरिया का हम देख सकते हैं। तो सीरिया के गृह युद्ध में जब आईसिस इन्वॉल्व हुआ था, आईसिस एक आतंकवादी संगठन था, इसने कई अस्पतालों में जाकर शरण ली। उन्हें पता है कि अस्पतालों पर बम नहीं गिराए जाते, तो सामने से जो लोग ऑपरेट कर रहे थे, जैसे कि सीरियन गवर्नमेंट या यूएस की एयरफोर्स, इन्होंने अस्पतालों पर बम गिराने शुरू कर दिए। अब हमें पता है कि आईसिस के आतंकवादियों ने क्या घिनौने कृत्य किए थे यजीदीज के साथ और पत्रकारों के साथ और जन, इन जनरल पॉपुलेशन के साथ। तो क्या उसके बावजूद इन्हें जेनीवा प्रोटोकॉल के तहत प्रोटेक्शन देना जायज़ है या नहीं? इसका कोई जवाब अभी तक सामने नहीं आया है। आप क्या सोचते हैं कमेंट में जरूर बताइएगा। Same goes the other way round. Sri Lanka की आर्मी पर 2009 में बहुत सारे war crimes करने का आरोप लगा था जब इन्होंने एलटीटी के खिलाफ युद्ध छेड़ रखा था।
अब श्रीलंकन आर्मी ये कहती है कि एलटीटी सिविलियंस को ह्यूमन शील्ड के रूप में इस्तेमाल करती थी। जब उन्हें किसी एरिया से बैकआउट करना है, पीछे हटना था, तो वो सिविलियंस को अपने साथ रखते थे ताकि श्रीलंका की आर्मी उनका पीछा ना करे, उन पर गोलियां ना चलाए। ऐसे में कुछ सिविलियंस की डेथ हो गई तो श्रीलंकन आर्मी कहती है कि वो ह्यूमन शील्ड्स के रूप में इस्तेमाल कर रही थी एलटीटी उन्हें। तो यहाँ पर किसकी गलती है? क्या यहाँ आपके अनुसार उन एलटीटी के फाइटर्स को वो जेनीवा प्रोटोकॉल वाला अधिकार मिलना चाहिए था कि कोई घायल हो गया है तो उसे अस्पताल पहुंचाया जाए? Was it the responsibility of Sri Lankan army? Again we don't have any concrete answers. अब आ जाते हैं यूक्रेन की कॉन्फ्लिक्ट पर। तो देखिए, यूक्रेन में अभी Russia ने कहा है कि Mariupol में जो फाइटर्स पकड़े गए हैं उनमें से कई नियो नाजीज हैं। तो देखिए, नियो नाजीज कहाँ से आ गए यूक्रेन में? तो यूक्रेन में एक हमेशा से सब कल्चर रहा है नाजीज्म को सपोर्ट करने वाला। कुछ लोग हैं, सभी नहीं है, लेकिन कुछ लोग हैं जो नाजीज को वहां पर सपोर्ट करते हैं, फार राइट नेशनलिस्ट्स हैं, they have always always supported Nazism या फिर हिटलर की आइडियोलॉजी में वो मानने वाले लोग रहे थे। तो हुआ ये था कि नाइनटीन नाइंटीज़ में यूक्रेन और Russia के संबंध बहुत अच्छे थे। सोवियत यूनियन का विघटन हो चुका था, फिर भी दोनों देशों के बीच में बहुत मधुर संबंध थे। इनफैक्ट 98 में एक डेट क्राइसिस हुआ था, उसमें यूक्रेन को पैसा Russia ने दिया था। तो अब क्या है कि पश्चिमी देश चाहते थे यूक्रेन हमारी साइड आए, Russia का दामन छोड़ दे, तो इन्होंने इन नाजी या नेशनलिस्ट संगठनों को हवा देनी शुरू करी, इन्हें सपोर्ट देना शुरू किया। और इसके ऊपर बहुत सारे अच्छे अच्छे आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे, बस आप दो साल पहले के आर्टिकल्स पढ़िए। तो 2018 का ये आप आर्टिकल देख सकते हो, ये यूएस की मीडिया एक है द नेशन, उसका आर्टिकल है America's collusion with neo Nazis. तो इसमें उन्होंने बहुत अच्छा एक इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म किया था जिसमें साफ तौर पर यह पता चलता था कि किस तरह से अमेरिकन एजेंसीज ने इन नियो नाजीज को सपोर्ट किया। 2014 में यूरो मैदान प्रोटेस्ट के बाद यूक्रेन में जो नई सरकार बनी थी उसमें कई फार राइट नेशनलिस्ट सरकार का हिस्सा बनते हैं, although they were in minority but still they were there. तो इस तरह से वो धीरे धीरे अभी पिछले दस सालों में प्रोमिनेंस में आ गए हैं, मेन स्ट्रीम में आ गए हैं। पहले छुपे हुए थे, अब मतलब छुपे हुए थे मतलब दबे हुए थे, अब वो ज्यादा प्रोमिनेंट हो गए हैं। और यूक्रेन में नियो नाजी प्रॉब्लम देखिए, ये भी 2018 का एक आर्टिकल है रॉयटर्स का। तो इन पर बहुत सारे आर्टिकल लिखे जा रहे थे। 2018 तक ये नियो नाजी वाली प्रॉब्लम इतनी बढ़ गई थी कि यूएन में इसके ऊपर वोट हुआ था। I am not kidding you, United Nations में नियो नाजिज्म को कंडेम करने के लिए 2016 में एक वोट हुआ था जिसमें यूएस ने इनके अगेंस्ट वोट किया। यूएस ने कहा कि नियो नाजिज्म के खिलाफ हम नहीं हैं। दुनिया के सारे देश यहां पर ग्रीन में हैं, यानी कि ये सारे देश जो हैं इन्होंने सपोर्ट किया कि हाँ नियो नाजिज्म को कंडेम करना चाहिए, ये गलत आइडियोलॉजी है, हिटलर वाली आइडियोलॉजी मौजूदा समय में किसी को फॉलो नहीं करनी चाहिए। But USA said no, we do not support this resolution. और एक और देश यहाँ पर आपको रेड में नजर आएगा, दैट इज यूक्रेन. बाकी लगभग सभी पश्चिमी देशों ने इससे एब्सटेन कर लिया था इस वोट से। 2016 में ये यूएन ह्यूमन राइट्स की एक रिपोर्ट है जिसमें साफ तौर पर यूक्रेन की सरकार पर आरोप लगाया हुआ है कि वो फार राइट नेशनलिस्ट को प्रोसिक्यूट या उनके खिलाफ मुकदमे नहीं चला रही है।
तो यहाँ पर भेदभाव किया जा रहा है लोगों के बीच में डिपेंडिंग ऑन their ideology. और ये नियो नाजी संगठन या फार राइट संगठन है, इन्होंने अपने पुरानी विचारधारा के अनुसार ही कार्य भी किए हैं, जैसे कि रोमा फैमिलीज, तो रोमा जिप्सीज जो होते हैं उनके खिलाफ इनका बहुत हेट्रेड होता है। उनके कैंप्स वगैरह को जलाया गया था 2018 में, 2022 में अभी भी एक घटना हुई है कुछ, कुछ हफ्ते पहले जहां पर रोमा जिप्सीज पर अटैक हुआ है। तो ये ग्रुप्स और ज़्यादा प्रोमिनेंट हो जाते हैं ईस्टर्न यूक्रेन में। कारण, ईस्टर्न यूक्रेन में Russia ने हमला कर दिया। अब ये ग्रुप्स हमेशा से Russia के खिलाफ रहे हैं या फिर सोवियत के यूनियन के खिलाफ रहे हैं। तो जैसे ही Russia का हमला हुआ ईस्टर्न यूक्रेन में, तो इन्होंने अपने वॉलंटियर ग्रुप्स बना लिए, मिलिशियाज बना लिए, और उन्हीं में से एक फेमस मिलिशिया था एजॉव बटालियन, जो 2014 में बनाया गया था। तो इसमें कुछ लोग इकट्ठे होकर कहते हैं कि हम यूक्रेन के लिए लड़ेंगे, देश के लिए लड़ेंगे, लेकिन ये फार राइट नेशनलिस्ट थे। और यही एजॉव बटालियन अभी Mariupol के शहर के डिफेंस में मौजूद थी, और इसी एजॉव बटालियन, बटालियन के सैनिकों को या वॉलंटियर्स को Russia ने अरेस्ट कर लिया है। तो Russia का ये कहना है कि ये अस्पतालों में छुपे थे, तो सेम वही कहानी यहाँ पर दोहराई गई है अभी। तो Russia ने अभी एक अस्पताल पर बम गिरा दिया। पश्चिमी देश बोलते हैं कि कैसे आपने बमबारी कर दी अस्पताल की, जबकि उन्होंने खुद ये काम बहुत किया है अफगानिस्तान, इराक में। तो Russia का कहना था कि इन हॉस्पिटल्स में ये नियो नाजी मिलिटेंट्स छुपे हुए थे और इनके हथियार इन्होंने यहाँ पर छुपा रखे थे अंडरग्राउंड में, तो इसीलिए हमने यहाँ पर बम गिराया। और ज़्यादातर और कई सारे सोल्जर्स इसमें एजॉव बटालियन के भी शामिल थे। तो अब Russia ये कह रहा है कि ये एजॉव बटालियन के जो सोल्जर्स हैं, जो इनकी नज़र में नाजीज हैं, नियो नाजीज हैं, फार राइट नेशनलिस्ट हैं, इन्हें हम प्रिजनर्स ऑफ वॉर की तरह ट्रीट नहीं करेंगे और हम इनके खिलाफ मुकदमे चलाएंगे। यूक्रेन कह रहा है कि इन्हें आप हमारे सैनिकों की तरह ट्रीट करो और प्रिजनर एक्सचेंज कर लो, जो सैनिक हमने आपके पकड़े हैं उनके बदले में आप इन सैनिकों को हमें वापस दे दो। Russia कह रहा है कि नहीं, इनमें से ज़्यादातर के बॉडीज पर हमें नाजी टैटूज मिले हैं, तो जिसके भी शरीर पर नाजी टैटू या उस जो स्वास्तिका वाला साइन उन्होंने हाईजैक कर लिया था उस तरह का सिंबल मिला है नाजीज का, तो उनके खिलाफ हम मुकदमे चलाएंगे, जस्ट लाइक न्यूरेमबर्ग ट्रायल्स। अब देखिए ये Russia का भी प्रोपेगेंडा हो सकता है, दो चार सैनिकों को वो लाकर खड़ा कर देंगे, उनसे बुलवा देंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस में या फिर कहीं अदालत में कि हाँ हम तो नाजीज हैं, नियो नाजीज हैं। और इससे Russia का जो ओरिजिनल एम था युद्ध करने का वो क्या था, डीनाजिफिकेशन ऑफ यूक्रेन। आज भी पुतिन यही कहते हैं कि हमने यूक्रेन पर हमला किया है टू डीनाजिफाई द कंट्री, वो इनका जस्टिफाई हो जाएगा। So let's see who wins this propaganda war. अच्छा, यूक्रेन भी कोई दूध का धुला नहीं है। यूक्रेन ने क्या किया है, अरेस्टेड रशियन सोल्जर्स को टीवी पे लाकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनसे ये बुलवाया है कि माफी मांगते हैं, हम यूक्रेन में गलत आ गए, और इनको टॉर्चर करने की खबर भी आ रही है। इनफैक्ट यूएन ने रिसेंटली एक स्टेटमेंट भी जारी किया था कि हमारे पास ये रिपोर्ट्स आ रही हैं कि रशियन सोल्जर्स जिन्हें यूक्रेन की आर्मी अरेस्ट कर रही है या वॉलंटियर फोर्सेस अरेस्ट कर रहे हैं, उनको टॉर्चर किया जा रहा है, and we are getting such reports. तो क्या आपको लगता है कि Geneva Conventions इन सभी पार्टीज पर एप्लीकेबल होना चाहिए? Should it be applicable on these volunteer forces of Ukraine, the far right nationalists? Should it be applicable on Russian uh, soldiers? क्या इन सबको जेनीवा कन्वेंशन के प्रोटोकॉल मिलने चाहिए?
क्या आईसिस के फाइटर्स को जेनीवा कन्वेंशन के तहत प्रोटेक्शन मिलना चाहिए? क्या श्रीलंकन आर्मी जैसे संगठनों को ये प्रोटेक्शन मिलना चाहिए? किस किस पर ये जेनीवा कन्वेंशन लागू होगा? इसका आंसर अभी तक वर्ल्ड नहीं ढूंढ पाया है। अगर आप ढूंढ सकते हैं, कमेंट में बता सकते हैं तो ज़रूर बताइए। क्या आपको लगता है कि जिनीवा कन्वेंशंस को अपडेट करने का समय आ गया है? जो भी आपका नज़रिया है वो कमेंट में हंड्रेड वर्ड से ज़्यादा में मत लिखिएगा, इतना ही लिखिए, उससे ज़्यादा मैं नहीं पढ़ पाऊंगा। तो देखते हैं आप लोगों के कमेंट्स क्या आते हैं। टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। UPSC एग्जाम की तैयारी करनी है तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर देश के बेस्ट एजुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं। दो तरह के सब्सक्रिप्शंस अवेलेबल हैं, प्लस एंड आइकॉनिक। दोनों ही सब्सक्रिप्शंस के अपने बेनिफिट हैं। कोई भी सब्सक्रिप्शन लें, महिपाल कोड का इस्तेमाल करने पर टेन परसेंट आपको फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा। ऑप्शनल के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, कॉम्बो कोर्सेज, ऑप्शनल और जीएस का कंबाइंड कोर्स भी अवेलेबल है। Unacademy को चूज करने के बहुत सारे रीजंस हैं, आप यहाँ पर इनको पॉज करके पढ़ सकते हैं। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको वन ऑन वन मेंटरशिप मिलेगी और अभी आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको दस हजार क्वेश्चंस की एमसीक्यू बुकलेट्स फ्री मिलेंगी। ये एक लिमिटेड टाइम पीरियड का ऑफर है। सीएसई अश्योर के तहत दो साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर एक साल आपको एक्स्ट्रा वैलिडिटी हमारी तरफ से ऑफर करी जा रही है अगर आपका सिलेक्शन नहीं होता है तो। उम्मीद तो यही करते हैं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इन कोर्सेज से संबंधित, डिस्काउंट प्राप्त करने से संबंधित कोई भी डाउट आपको है तो आप इस फोन नंबर पर कॉल कीजिए seven eight two five eight six zero zero nine five पर। आपके सारे डाउट्स यहाँ पर सॉल्व हो जाएंगे। सारे कोर्सेज ईएमआई ऑप्शन पर अवेलेबल हैं। हर हफ्ते नए बैचेस स्टार्ट होते हैं। Fast track course for history art and culture, इसकी क्लास होने वाली है शनिवार दिन में साढ़े तीन बजे। ऑप्शनल के बहुत सारे नए बैचेस हम लॉन्च करने जा रहे हैं। कोई भी डाउट है तो स्पेसिफिक डाउट सेशंस हमारी तरफ से जारी किए जा रहे हैं, स्टार्ट किए जा रहे हैं। प्राइस राइज होने वाला है, उससे पहले पहले सब्सक्रिप्शन का फायदा उठाएं। Pathfinder current affairs test series का आज शाम साढ़े पाँच बजे पाँच बजे टेस्ट होगा। इसमें टॉप रैंकर्स को नोट्स फ्री में अवेलेबल होंगे। All India prelim mock test is tomorrow at nine thirty A M. Do take part in this. Jaipur शहर में भी ये ऑर्गेनाइज हो रहा है। Thank you very much, have a great day.